Hello everyone, welcome back to aroundsatya. क्या हाल चाल? बढ़िया। चलिए तो आ गया हूं मैं एक बार फिर से आप सभी के लिए लेकर के हाई स्कूल की पोयम fog, जिसको लिखा है Carl Sandburg ने। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे इसके हिंदी एक्सप्लेनेशन और central idea के बारे में। तो चलिए बिना समय गंवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Let's begin the video. The fog comes on little cat feet. अब इसमें जो है ये जो fog है ना, fog यानी कोहरा, जाड़े में आपने देखा होगा, इसको जो कवि है उन्होंने fog को बिल्ली से कंपेयर किया है, एक बिल्ली से उसकी तुलना की है। Fog यानी कोहरा कम्स आता है on little cat feet. Little मतलब छोटा, कैट फीट मतलब बिल्ली, फीट मीन्स होता है पैर। जिस तरह से, यानी इसमें जो कवि हो कहता है कि जिस तरह से एक बिल्ली दबे पांव आती है, ठीक वैसे ही कोहरा भी चुपके से धीरे धीरे दबे पांव आता है। It sits looking over harbour and city. It यानी यह, सिट्स बैठता है, लुकिंग देखते हुए, ओवर मीन्स ऊपर, हार्बर बंदरगाह, एंड सिटी यानी शहर। जिस तरह से एक बिल्ली दबे पांव आती है और वो चुपचाप बैठ के आसपास के वातावरण को ऐसे ऐसे देखती रहती है, ठीक वैसे ही ये जो कोहरा है वो आता है और बंदरगाह और शहर के ऊपर दुबक के बैठ जाता है और वहीं से सब कुछ देखता रहता है। ऑन साइलेंट हाउंचेस। अब किस ऑन यानी पर, साइलेंट यानी शांत, हाउंचेस का मतलब है कुबड़ निकलना या उकड़ू, यानी उकड़ू करके ऐसे बैठना। तो अब बिल्ली आती है, चुपचाप बैठेगी, अपने सारे पांव ऐसे सिकोड़ करके एकदम शांत बैठेगी और चुपचाप टुकुर टुकुर सब देखेगी। ठीक वैसे ही कोहरा भी हार्बर यानी बंदरगाह, सिटी यानी शहर के ऊपर बैठता है और आसपास के नज़ारे को देखता है। ठीक, एंड then moves on. और कुछ देर के बाद जिस तरह से बिल्ली चली जाती है, ठीक वैसे ही कोहरा भी मूव्स ऑन मतलब वहां से चला जाता है, अर्थात समाप्त हो जाता है। ठीक, तो ये रहा इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन। आइए अब जानते हैं इसके central idea के बारे में। The poem fog is composed by Carl Sandburg, यानी जो fog नामक कविता है वो Carl Sandburg के द्वारा लिखी गई है। The poet compares the coming and going of the fog to a cat, यानी जो कवि हैं वो कोहरे के आने का और उसके जाने का ये जो तुलना है एक बिल्ली से करते हैं कि किस तरीके से बिल्ली आती है और चली जाती है। The cat also comes to a place silently and disappears silently, यानी जो बिल्ली है वो भी एक जगह पे आती है चुपचाप और चुपचाप चली भी जाती है या गायब हो जाती है। The fog sits and looks over the harbour and city just like a cat sits silently and looks around. जिस तरह से एक बिल्ली चुपचाप बैठ के चारों तरफ देखती है, ठीक वैसे ही जो कह कोहरा है वो हार्बर और सिटी पे बैठ के चारों तरफ देखता है या चारों तरफ की चीजों के बारे में जानता है या उसको समझता है।
As nobody notices that, as जैसा कि नोबडी यानी कोई भी नोटिसेज मतलब ध्यान देता है और उस पर कोई भी ध्यान नहीं देता कि कोहरा आ रहा है कि जा रहा है, ठीक। इन द सेम वे, ठीक वैसे ही, ठीक उसी तरह से nobody notices the coming and going of the fog, ठीक वैसे ही कोहरे के आने और जाने का भी कोई ध्यान नहीं देता। मतलब जिस तरीके से बिल्ली कब आई चली गई कोई ध्यान नहीं देता, ठीक वैसे ही कोहरा कब आया और कब चला गया कोई ध्यान नहीं देता है। Because fog is a common natural element, क्योंकि जो fog है वो सामान्य सा एक प्राकृतिक तत्व है, ठीक, सबको पता है कि जाड़े में कोहरा आता है और फिर चला जाता है, ठीक है। तो ये रहा इसका central idea. ओवरऑल जो कवि हैं उन्होंने इसमें fog एक जो कि नेचुरल एलिमेंट है, एक प्राकृतिक तत्व है, उसको बड़ी खूबसूरती से दर्शाया है और उसकी तुलना एक कोहरे से की है। और fog के बारे में या कोहरे के बारे में सबको अच्छे से पता है, ठीक। तो ये रहा हिंदी एक्सप्लेनेशन और central idea of the poem fog by Carl Sandburg. आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। Thanks for watching.